पटना से उधना के लिए मेरे को 25 जून को Ticket booking करना था। तो जब मैंने सर्च किया पटना से उधना को 25 जून को, तब मेरे सामने तीन ट्रेनें दिखी, जिसमें दोस्तों सभी में स्लीपर क्लास में Waiting टिकट था। लेकिन दोस्तों जब ये मैंने ट्रेन सर्च किया जीरो नब्बे बारह मालदा टाउन, तब दोस्तों इसमें मेरे को डाउट लगा कि बाईस Waiting बताया जा रहा है स्लीपर में, लेकिन इसमें Waiting नहीं है। इसमें मैं Confirm ticket booking करके दिखाऊंगा आपके सामने, बिल्कुल Confirm ticket, Waiting भले ही होगा आपके लिए। अगर आप होते मेरे जगह पे Waiting book कर लेते हैं और मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, मेरा आर एल डब्ल्यू एल बाईस नंबर की Waiting है, confirm होने का कितना परसेंट चांस है। लेकिन अगर मैं बुक कर रहा हूँ ना भाई साहब, तो ये बाईस भले ही Waiting में है, लेकिन मैं अभी आपके सामने Confirm ticket booking करके दिखाऊंगा पटना जंक्शन से उधना जंक्शन के लिए। और इसी ट्रेन में मैं चैलेंज करता हूँ, अगर आप ये वीडियो को थोड़ा सा आगे तक देख लेते हैं तो। लेकिन हाँ, इसके लिए थोड़ा सा दिमाग का मैं यूज करूंगा। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, इस ट्रेन में बाईस अभी Waiting बताया जा रहा है पटना से उधना के लिए पच्चीस जून को, और ट्रेन नंबर है जीरो नब्बे बारह, जिसका दोस्तों अगर मैं Waiting में टिकट ले लेता हूं तब दोस्तों मुझे पड़ता है आठ सौ बीस रुपया, मैंने आठ सौ बीस रुपया का यह टिकट है। लेकिन दोस्तों Confirm ticket book करने के लिए मैं यह चेक करूंगा कि क्या ये ट्रेन में जो मैं Ticket booking कर रहा हूं, क्या सच में इस ट्रेन में Waiting है या फिर confirm मिल रहा है। मतलब कि क्या जिस स्टेशन से जिस स्टेशन तक मैं Ticket booking कर रहा हूं वो ट्रेन उसी स्टेशन से खुलती है, उसी स्टेशन तक जाती है, या फिर वो ट्रेन कहीं और से खुलती है और कहीं और तक जाती है। तो दोस्तों ये चेक करने के लिए सबसे पहले ट्रेन नंबर को आपको नोट करना है और जाना है वेयर is my train में, और ट्रेन नंबर यहाँ पर डालना है जीरो नब्बे बारह। तब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मालदा टाउन स्पेशल ट्रेन है। और जब मैंने यह सर्च किया तब मुझे पता चला कि ये ट्रेन तो पटना जंक्शन से खुलती ही नहीं है, यह ट्रेन खुलती है पटना जंक्शन से 400 किलोमीटर पहले मालदा टाउन से, और यह ट्रेन वहाँ तक जाती है जहाँ तक मैं Ticket booking करने वाला हूँ। मतलब कि उधना तक ही यह ट्रेन जाती है और उधना तक ही मैं बुक करने वाला हूँ। लेकिन मैं बुक कर रहा हूँ 400 किलोमीटर बाद पटना जंक्शन से। तो एक बार आपको क्या करना है कि उसी डेट में उसी ट्रेन के अंदर में आपको ये ट्रेन जहाँ से खुलती है जहाँ तक जाती है, मतलब कि मालदा टाउन से लेकर के उधना तक आपको चेक कर लेना, मतलब कि फर्स्ट टू एंड आपको चेक कर लेना है कि क्या सच में इस ट्रेन में Waiting है या फिर confirm मिल रहा है। अगर फर्स्ट टू एंड में Waiting है तब तो भैया मैं आपको आगे बताऊंगा सीक्रेट, लेकिन अगर अवेलेबल सीट मिल रहा है तब मैं आपको बताऊंगा बुकिंग करने का तरीका। लेकिन रुक जाइए, तो मैं यह चेक करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर डालता हूँ मालदा टाउन, यहाँ पर मैं उधना चेक कर उधना डालता हूँ। उसके बाद पच्चीस जून को जब मैंने ट्रेन सर्च किया मेरे सामने एक ट्रेन आ गया, यही है, और स्लीपर पर मैंने चेक किया तो भाई साहब एक सौ अट्ठाईस को सीट खाली है। आप लोग आँख के सामने देख लीजिए, Waiting बताया जा रहा था लेकिन एक सौ अट्ठाईस सीट खाली है। Confirm मिल जाएगा ना, बुक कर दूंगा। काफ़ी सारे लोगों के मन में सवाल चल रहा होगा कि अच्छा ही भाई साहब वहाँ से लेकर के वहाँ तक first to end ticket booking कर देंगे और बोर्डिंग स्टेशन चेंज कर देंगे पटना जंक्शन, ऐसा ही करने वाले हैं ना। तो आपके मन में भाई साहब ये सवाल चल रहा होगा, ऐसा करने वाले हैं, तो कई सारे लोगों के मन में सवाल चल रहा होगा और कई सारे लोग सोच रहे हैं तो वहाँ तो प्राइस था आठ सौ बीस रुपया, लेकिन यहाँ पर देखिए नौ सौ तीस रुपया प्राइस है, हम एक सौ दस रुपया क्यों दें इंडियन रेलवे को ज़्यादा, हम नहीं Waiting में Ticket booking कर लेंगे, confirm हो जाएगा मेरा।
तो भाई साहब ऐसा आप 50 परसेंट सही सोच रहे हैं, 50 परसेंट गलत सोच रहे हैं। मैं यहाँ पर दोस्तों मात्र 10 से 20 रुपया एक्स्ट्रा देने वाला हूँ और मैं यहाँ पर confirm ticket booking करने वाला हूँ। पचास सौ रुपया मैं एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं देने वाला हूँ, आप लोग सामने रहिए। तो जब मैंने चेक किया मालदा टाउन से उधना के लिए पच्चीस जून को ही, तब मेरे को अवेलेबल एक सौ अट्ठाईस सीट देखा। अब उसके बाद आपको क्या करना है कि आप जिस स्टेशन से Ticket booking करने वाले थे पटना जंक्शन से, तो वो ट्रेन पटना जंक्शन से पहले किस किस स्टेशन पे रुकेगी, आप उससे पहले पहले वाला स्टेशन तक जहां तक आप Ticket booking करने वाले हैं वहां वहां तक आप चेक करते रहिए। जैसे कि यहाँ पर पटना जंक्शन से पहले एक है बख्तियारपुर जंक्शन, मोकामा जंक्शन, ये सब पे आप चेक करिए उधना जंक्शन के लिए और देखिए कि कहाँ जंक्शन से सीट खाली मिलता है, वहाँ से बुक कर दीजिए और बोर्डिंग पॉइंट पटना जंक्शन रख लीजिए। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पटना जंक्शन से पहले बख्तियारपुर जंक्शन है, तो मैं बख्तियारपुर से चेक करने वाला हूँ उधना के लिए। तो जब मैंने बख्तियारपुर से उधना के लिए चेक किया पच्चीस जून को, तब यहाँ पर दोस्तों देखिए एक सौ अट्ठाईस सीट खाली। ओ भाई साहब एक सौ अट्ठाईस सीट खाली, पैसा कितना लग रहा है, आठ सौ पैंतीस रुपया। मैंने पटना से मैं बुक करूंगा तो आठ सौ बीस रुपया लगेगा, लेकिन Waiting में मिल रहा है आर एल डब्ल्यू एल बाईस है, तो मेरे को तेईस नंबर जो कि confirm होने की सबसे हो सकती है कम चांस है, लेकिन मैं पंद्रह रुपया एक्स्ट्रा दूं और मैं बख्तियारपुर से बुक कर लूँ तो मेरे को confirm ticket मिल रहा है, वो भी मनपसंद सीट मिल रहा है। और यहाँ पर मात्र और मात्र पंद्रह रुपया ही मेरे को ज़्यादा लग रहा है। मैं बुक करूँ या फिर ना करूँ, आप बताइए आप क्या करते हैं? क्या आप Waiting में टिकट लेते हैं या फिर पंद्रह रुपया एक्स्ट्रा दे करके आप confirm ticket लेते हैं? आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों फाइनली अब मैं यहाँ पर बख्तियारपुर से उधना के लिए Ticket booking करने वाला हूँ। तो बख्तियारपुर से उधना के लिए यहाँ पर मैं प्रोसेस किया। तब दोस्तों यहाँ पर बुक करने से पहले आपको एक बातों का ध्यान में रखना है। आप सभी लोग जानते हैं कि बोर्डिंग पॉइंट यहाँ पर चेंज कर देना है। तो चेंज करने के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, जब आप नेक्स्ट करिएगा पैसेंजर नाम में ही पेज में यहाँ पर ऊपर में यहाँ पर लिखा हुआ है चेंज बोर्डिंग पॉइंट, यहाँ पर जब आप क्लिक कीजिएगा तब दोस्तों यहाँ पर बख्तियारपुर जंक्शन के बाद जिस जिस भी वो ट्रेन जिस जिस स्टेशन पे भी रुकेगी वहाँ पर आपको नाम दिख जाएगा। तो मैं तो बख्तियारपुर के जस्ट बाद पटना है, तो मैं तो पटना से ही बैठने वाला हूँ, तो मैंने पटना सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पर टाइमिंग भी देख सकते हैं। उसके बाद मैं नेक्स्ट करूँगा, तब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि मैं टिकट तो बुक कर रहा हूँ बख्तियारपुर से उधना के लिए, मेरे लेकिन मेरे को यहाँ पर बोर्डिंग मतलब कि मेरे को बैठना है पटना से। तब दोस्तों यहाँ पर फाइनली मैं यहाँ पर Ticket booking करने वाला हूँ। आप लोग देखिए मेरे को confirm ticket मिलेगा, Waiting नहीं। काफ़ी सारे लोग कहते हैं ऐसे मैं बुक करूँगा तो Waiting मिलेगा क्या? नहीं, यहाँ पर आप एक मिनट वेट कर लीजिए। यहाँ पर मैं जल्दी से यहाँ पर मैं फास्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों जब मैंने पेमेंट पेज पर पहुँचा, पेमेंट करने के बाद आप लोग यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि पटना से उधना के लिए confirm ticket मिल चुका है। भले ही मैंने बोर्डिंग चेंज कर दिया हो, मतलब कि मैंने बुक किया है बख्तियारपुर से, लेकिन मैं बोर्डिंग चेंज कर दिया हूँ पटना से, जो कि confirm ticket मिल चुका है। अभी आप लोग देख रहे थे कि Waiting में टिकट मिल रहा था मेरे को, पंद्रह रुपया एक्स्ट्रा देने के बाद मेरे को confirm ticket मिल पाया है। तो यह एक ऐसा ट्रिक है जिसे मैं अपना टिकट Waiting में कभी भी नहीं बुक करता हूँ, हमेशा इसी तरीके से मैं अपना confirm ticket booking करता हूँ। लेकिन यहाँ पर मैं आपको यह बता देता हूँ कि हो सकता है कि जी आप कभी ना कभी चेक करें तो फर्स्ट टू एंड स्टेशन, उसके बाद भी अगर Waiting में बताया जा रहा है तब यहाँ पर आप घुसें Waiting टाइप के प्रकार में G N W L, R L W L, P Q W L, T Q टी क्यू डब्ल्यू एल तो मिलेगा नहीं। तो आप लोग कोशिश करें जी एन डब्ल्यू एल में बुक करने की, और यहाँ पर आप अपने अनुसार से प्राइस भी देख लें, पैसा भी देख लें कि कितना ज़्यादा अंतर है। अगर मान के चलिए कि पचास से सौ रुपये आपका अंतर नहीं पड़ रहा है तब आप ले सकते हैं, लेकिन काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अंतर पड़ रहा है, कभी कभी दो सौ पाँच पाँच सौ अंतर पड़ता है प्राइस में इस तरीके से चेक करने पर, तो हो सकता है आपका Waiting ही confirm हो जाए। तो इस तरीके से आप Ticket booking ना करें। लेकिन अगर आप यहाँ पर मेरे अनुसार चेक कर रहे हो तो नाइन्टी एट्टी परसेंट है कि आपको हमेशा ज़्यादातर confirm ही टिकट मिल पाएगा, और वो भी दस पंद्रह बीस रुपया एक्स्ट्रा लगेगा यहाँ पर आपको। सो दोस्तों कैसा लगा ये ट्रिक आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर दोस्तों आप लोग भी कभी ना कभी Waiting में Ticket booking करिएगा तो Ticket booking करने से पहले ये दिमाग थोड़ा आप लोग जरूर चला लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे लोग जब मेरे वीडियोज़ के नीचे कमेंट करते हैं और जब मैं वहाँ पर उनका स्टेटस चेक करता हूँ और मैं ये भी चेक करता हूँ कि अगर ये इस स्टेशन से इस स्टेशन तक बुक किए हुए रहते तो अभी देखिए यहाँ पर आर में टिकट मिल रहा होता, लेकिन ये Waiting में लेकर के यहाँ पर मेरे से पूछ रहे हैं confirm होने का चांस। अब बताइए अगर वो एक दो स्टेशन पहले से बुक कर रहे होते ना तो या फिर उनको confirm या फिर आर टिकट मिल रहा है, लेकिन नहीं, उनको तो आता ही नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट बात बताया है कि आपको किस तरीके से Confirm ticket मतलब कि आपको बुक करना है अगर वह Waiting में भी बताया जा रहा है तो। लेकिन अगर इस प्रकार से भी नहीं हो पाया तो आप लोग Waiting टाइप के प्रकार चूज कर सकते हैं, जो कि मेरे आने वाले हर एक वीडियोज़ में आपको, आपको मैं बताने की और कोशिश करूंगा। सो दोस्तों कैसे लगा आज का ये video? हो सकता है आपके लाइफ में ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि दोस्तों यह मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट बताया हूँ कि यार Waiting ticket से आप confirm बुक कर सकते हैं, जैसे कि आप सभी ने देखा। सो दोस्तों अगर आपको यह video पसंद आए तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए यार जो लोग Ticket booking करते हैं Waiting में, कि यार Waiting ticket book करने से पहले ये एक बार जरूर अप्लाई करें। सो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मेहमान बन सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग भरे video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।